हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, सुबह के लगभग साढ़े पाँच का टाइम हो रहा है और मैं लेके आ गई हूँ किचन में ये सूजी का पैकेट, क्योंकि सूजी वाले डिब्बे में सूजी हो गई थी ख़त्म। सूजी की ज़्यादा ही रेसिपीज़ बच्चों को पसंद आती हैं तो बनती रहती है। तो सूजी ख़त्म हो गई थी तो मैं ये पैकेट लेके आ गई हूँ हाफ़ के जी का और सबसे पहले डिब्बे में इसे खाली कर लेती हूँ। और आज बच्चों के LUNCHBOX के लिए बना रही हूँ बहुत ही लाजवाब, बहुत ही टेस्टी सूजी की ये रेसिपी। तो आप लोग वीडियो को एंड तक देखिएगा, पसंद आएगा तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए मैंने यहाँ पे मिक्सिंग बाउल ले लिया है और इसमें डाल देती हूँ पहले सूजी। तो यहाँ मैंने एक कप और आधा कप यानी कि डेढ़ कप इसमें सूजी ली है। थोड़ा बारीक वाली ही सूजी है, नॉर्मल जिसे हम हलवा वगैरह बनाते हैं, मोटी नहीं है। और बस इसमें हम डाल दे रहे हैं ये एक कटोरी भर कर दही। तो इसमें लगभग दही बराबर ही मात्रा में लगेगा जितना हम सूजी लिए रहेंगे। थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होगा तो चलेगा, ऐसी कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो बस मैंने एक कटोरी भरकर ये दही ले लिया और अब उसी कटोरी में मैंने ले लिया है पानी। तो यहाँ मैं एक कटोरी पानी ले रही हूँ, लेकिन मैं इसे थोड़ा थोड़ा करके अभी डालूँगी और पूरा अभी नहीं डालूँगी इकट्ठे। पहले मैं सूजी में आधा पानी डाल देती हूँ, इसको मिक्स करके विस्कर से अच्छे से, और इसे मैं 20 से 25 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रखूँगी। इसके बाद इसमें जैसी ज़रूरत रहेगी उस हिसाब से पानी और ऐड करेंगे हम। तो देखिए मैं इसको अच्छे से मिक्स कर दे रही हूँ सूजी को, और अभी मैंने इतना ही पानी का यूज किया है। थोड़ा सा मैं और डाल देती हूँ इसमें, क्योंकि सूजी हमारी अच्छे से फूलेगी तो पानी को सोख करेगी। बाद में हम जितना कम ज़्यादा रहेगा फिर उस हिसाब से पानी डालेंगे, इकट्ठे ज़्यादा पानी नहीं डाल दीजिएगा। और देखिए मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो बस मैं इसे ढक कर रख देती हूँ। इसे 20 से 25 मिनट हमें रेस्ट देना है। तो चलिए मैं इसे ढक कर रख देती हूँ और लगभग बच्चों की बस आ जाती है सिक्स फोर्टी तक, तब तक हमारा ये बनकर बहुत ही टेस्टी नाश्ता तैयार हो जाएगा बच्चों के लिए LUNCHBOX के लिए। तो देखिए मैंने उसे रेस्ट के लिए रख दिया है। तो इधर मैं बना ले रही हूँ अपने लिए चाय। तो यहाँ दूध रख दिया मैंने गर्म होने के लिए और दूध हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। तो बस मैं पहले निकाल देती हूँ बेटे के लिए अपने, क्योंकि बेटी का जो स्कूल है वो थोड़ा सा लेट उसको जाना रहता है। बेटे को सिक्स फोर्टी तक यहाँ से निकलना होता है, सिक्स फिफ्टी पर आ जाती है बस, तो वो सिक्स फोर्टी तक रेडी हो हो जाता है। तो बस मैं पहले अपने लिए चाय बना लेती हूँ, क्योंकि सुबह ना मेरा बिना चाय के काम नहीं चलता है, मुझे समझ में नहीं आता क्या करूँ। तो मैं उठते ही पहले चाय बनाती हूँ अपने लिए। और यहाँ मैंने थोड़ा सा कच्चा नारियल ले लिया है। जब तक हमारी सूजी जो है वो रेस्ट पे है तब तक हम एक चटनी भी बना लेते हैं अच्छी सी नारियल की। तो यहाँ मैंने नारियल लिया है, उसे छील कर और उसमें मैंने थोड़ा सा ये चना डाल दिया है भुना हुआ, एक लाल मिर्च डाली है, दो लहसुन की कलियाँ, बाकी मैं इसमें कुछ भी नहीं डाल रही हूँ। आप चाहें तो इसमें दही, थोड़ा सा हरी मिर्च और हरा धनिया भी डाल सकते हैं, लेकिन बच्चों को स्कूल ले जाना है तो इसलिए मैं इसमें दही का बिल्कुल भी यूज़ नहीं कर रही हूँ, नहीं तो वो दोपहर तक थोड़ा खट्टी हो जाती है चटनी, तो अच्छी नहीं लगती। और इधर लगभग बीस मिनट हो गए हैं, हमारी सूजी को अच्छे से रेस्ट मिल गया है, सूजी हमारी फूल गई है, आप देख सकते हैं। इसमें पानी भी अच्छे से सोख कर लिया है।
तो बस जो पानी बचा था, हमने रखा था जो बचा के, इसे भी मैं थोड़ा थोड़ा करके इसमें डाल रही हूँ और एक हमें मीडियम कंसिस्टेंसी का बैटर बनाना है, ना तो बहुत गाढ़ा और ना ही बहुत पतला। तो फ्रेंड्स देखिए मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इस तरीके से इसे अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ। इकट्ठे पानी आप बिल्कुल भी मत डालिए इसमें, नहीं तो बैटर जो है हमारा वो पतला हो जाएगा ज़्यादा। तो आप थोड़ा थोड़ा ही पानी डालिए और इसे हम इस तरीके से अच्छे से मिक्स करेंगे। सूजी हमारी काफ़ी अच्छे से फूल गई है तो इसमें ज़्यादा पानी नहीं लगेगा और इसमें दो तीन चम्मच के लगभग पानी बच गया था उस एक कटोरी पानी से। तो बस मैंने इसमें डाल दे रही हूँ नमक और आप बैटर की कंसिस्टेंसी देख रहे हैं किस तरीके का हमें बैटर चाहिए। तो बस इसमें नमक डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और यहाँ मैंने इडली स्टैंड ले लिया है, इसमें रख दिया है पानी गर्म होने के लिए। पानी हमारा अच्छे से गर्म है तो बस इसमें मैं डाल दे रही हूँ ये एक चौथाई चम्मच से थोड़ा सा कम है, मीठा सोडा डाल रही हूँ, खाने वाला सोडा जिसे बोलते हैं। और साथ ही इसमें मैं थोड़ा सा इनो फ्रूट सॉल्ट भी डाल दे रही हूँ। फ्रेंड्स, इसमें मैंने ये आधा पैकेट के लगभग इनो फ्रूट सॉल्ट है, मैंने आधा पहले ही यूज़ कर लिया था, आधा बचा था तो बस मैं इसे पूरा डाल दे रही हूँ। और डालकर इसे हमें एक डायरेक्शन में, एक ही दिशा में इसे घुमाते हुए अच्छे से मिक्स करना है। तो देखिए मैंने इसमें डाल दिया, ऊपर से इसके थोड़ा सा पानी डालती हूँ ताकि अच्छे से एक्टिवेट हो जाए। और बस देखिए मैं इसे एक ही दिशा में इस तरीके से गोल गोल घुमाते हुए मिक्स कर ले रही हूँ अच्छे से। तो बस बैटर हमारा एकदम तैयार है, इसे हमें बहुत ज़्यादा देर तक नहीं रखना है। उधर हमारा पानी भी अच्छे से गर्म हो गया इडली स्टैंड में। तो बस अब हम क्या करेंगे कि जो इडली वाली जालियाँ हैं इसे ले लेंगे और इसमें अच्छे से तेल से इसे ग्रीस कर लेंगे पहले। तो देखिए मैं इसमें सारे में इस तरीके से तेल लगा ले रही हूँ और इसे हम ऑयल से जब ग्रीस कर लेते हैं तो ये बहुत ही आसानी से निकल जाती है, हम इसे निकालने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होती है। और बस ये जो बैटर हमने बना के रखा है सूजी का, इसको एक एक कलछी इस तरीके से इसमें डालेंगे। तो बहुत ज़्यादा आप मत भरिएगा क्योंकि ये ऊपर तक फूलता भी है। तो बस एक एक कलछी इस तरीके से डालकर इसमें और हम रख देंगे हमारा ये स्टीमर में, यानी कि इडली वाले स्टैंड में इसे डालकर रख देंगे, अच्छे से स्टीम हो जाएगा। और बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लाजवाब ये हमारा सूजी का, आप इडली कहिए या फिर सूजी का नाश्ता कहिए, बनकर तैयार हो जाए, हो जाता है। बहुत जल्दी झटपट बन जाता है, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है और बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही स्पॉन्जी ये बनता है। तो मेरे बच्चों को ये बहुत ही पसंद है। बहुत दिन से मेरे बच्चे बोल रहे थे मम्मी बनाओ बनाओ, लेकिन मैं आलस आलस में बना नहीं रही थी। और सच में बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। बहुत देर तक ये हमारी इडली सॉफ्ट रहती है, बनी रहती है। बच्चे दोपहर में LUNCH में खाएं या फिर आप सुबह का बनाया शाम को खाइए, उतनी ही सॉफ्ट ये बन, बनी रहती है। इसमें हमने जो दही का यूज़ किया है ना, इससे ये काफ़ी सॉफ्ट बनती है और टेस्टी भी लगती है। तो देखिए मैंने इसमें और भी जालियाँ थी, सब में ऑयल लगाकर और इसी समय सारे में रख दे रही हूँ ताकि हमारा सारा नाश्ता जो है इकट्ठे ही बन जाए, क्योंकि हमने बैटर में इनो डाला है तो उसे ज़्यादा देर तक रख भी नहीं सकते हैं। और देखिए मैं ऊपर से इसे ढक्कन से कवर कर दे रही हूँ और सात से आठ मिनट में ये हमारा बनकर बिल्कुल तैयार हो जाता है। तो चलिए इधर मैंने जो चटनी बनाई थी इसमें नमक डाल दे रही हूँ टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो चलिए फ्रेंड्स, मैंने चटनी में नमक डाल दिया है और बस हमारी बहुत ही टेस्टी ये नारियल की चटनी बिल्कुल सिंपल तरीके से झटपट बनकर तैयार हो गई है। मैंने इसे थोड़ा गाढ़ा ही रखा है क्योंकि टिफ़िन बॉक्स में देना है। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा और भी पानी डालकर इसे पतला कर सकते हैं। और इधर हमारी इडली बिल्कुल बनकर तैयार हो गई है। पाँच से सात मिनट में अच्छे से बन जाती है। और मैंने इसमें चाकू डालकर चेक किया तो बिल्कुल क्लियर आ रही है ये। तो समझिए हमारी इडली बन गई है। इस तरीके से आप जब ये इडली बनाइए तो एक बार चेक कर लीजिए चाकू डालकर, वो बिल्कुल क्लियर आ रही है। तो समझिए हमारा बन गया इडली बहुत ही अच्छे से। तो बस मैं फटाफट से इसे निकाल कर सारे को बाहर रख देती हूँ। ठंडा हो जाएगा तब मैं इसे इसमें से डिमोल्ड कर लूँगी। और इधर मैं दूध दे देती हूँ बेटे को, वो बिल्कुल नहा धो के रेडी हो गया है और बस भी आने का टाइम हो गया है। और इधर से देखिए खिड़की से पूरा सूरज की रोशनी मेरे किचन में ही आ रही, क्योंकि इधर से ही सूरज निकलता है। थोड़ी देर में यहाँ बहुत ज़्यादा रोशनी आने लगेगी, फिर वीडियो भी क्लियर नहीं आती है। तो देखिए मेरी ये बन गई है इडली और ठंडी भी हो गई है। तो चलिए फटाफट से इसे मैं इससे निकाल लेती हूँ। तो बस अब हम क्या करेंगे कि चाकू से इसके किनारों को इस तरीके से हल्का सा छुड़ा देंगे तो ये बहुत ही ईजिली निकल जाती है, क्योंकि हमने इसमें नीचे ऑयल से ग्रीस किया है तो इसे निकालने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होती है। और ये देखिए बहुत ही परफेक्ट साइज़ की ये हमारी बहुत ही अच्छी इडली बनी है। ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ कितनी परफेक्ट इसमें जालियाँ बनी हैं, बिल्कुल रुई की तरह सॉफ्ट स्पॉन्जी और बहुत ही टेस्टी ये बन जाती है। इसको आप चाहे इसी तरीके से 10 घंटे 12 घंटे रखिए, बिल्कुल भी ये हार्ड नहीं होगी, ऐसे ही सॉफ्ट बनी रहेगी। ये देखिए मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ, इसमें कितनी परफेक्ट जालियाँ, कितनी स्पॉन्जी और एकदम सॉफ्ट तरीके से हमारी ये बन गई है इडली। तो मैं फटाफट से बेटे का LUNCHBOX पैक कर देती हूँ, क्योंकि बस आने का एकदम टाइम हो गया है। और ये देखिए मैंने इसे पैक कर दिया है और साथ ही ये चटनी दे देती हूँ नारियल की। तो जब इस तरीके का लंच बच्चे ले जाते हैं स्कूल में ना, तो ये बच्चों से ज़्यादा तो उनके फ्रेंड्स को पसंद आता है और बच्चे घर आकर यही बोलते हैं कि हमें तो खाने को ही नहीं मिला, हमारे लिए फिर से बना दो। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Bye bye.